हेलो अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं तमीम और आप देख रहे हैं मेरा चैनल birds Tech. उम्मीद करता हूं आप सब लोग खैरियत से होंगे और I hope आपके kabutar सब ठीक से ही होंगे। चलो फ्रेंड्स, आज ये वीडियो बनाने का मकसद है, मेरा एक kabutar को बहुत khansi लग रहा है और मुंह मुंह इस तरह खोल रहा है, तो इसको क्या दवा दें। और ये देखो फ्रेंड्स, इसको लेके आ गया हूँ और इसका देखो कितना मुंह खोल रहा है, किस तरह खोल रहा है। आज इसका इलाज आपको बताऊंगा। और ये ये जो पट्टा है ये खाता भी है और पानी पीता भी है और फिर भी इसी तरह मुंह खोल रहा है। काफ़ी दो दिनों से इस तरह था, तो सोचा मैं आप लोगों को भी वीडियो बना के दिखा दूं कि इसको किस तरह रेडी करें। ये देखो फ्रेंड्स किस तरह कर रहा है ये। इस तरह इसी तरह छोड़ेंगे तो आपके kabutar नेक्स्ट ट्विस्ट में चले जाएंगे और बहुत सा प्रॉब्लम आएगा और दूसरे kabutar को भी लगेगा। तो इसको पहले अलग रखना पड़ेगा। और जब भी चारा चुनने के बाद आप काली बीट रखते हैं तो वो चारा चुनने के बाद ये भी चारा चुन के उसके बाद ये पानी पिएगा और दूसरे kabutar भी पानी पिएंगे तो इसकी जो भी बीमारी है और दूसरे kabutar को भी लगेगी। तो आपको जब भी इस तरह की बीमारी आता है आपको मैं बताऊंगा, वही सिरप डालना पड़ेगा। हाँ फ्रेंड्स, ये इजीली वन या टू डेज़ में ही रेडी कर सकते हैं इस बीमारी को। और ये देखो फ्रेंड्स, ये है मेट्रोजल जो अभी लेके आया हूँ इस kabutar के लिए। इसका प्राइस है सिर्फ थर्टी रुपीज़ है। ये बहुत सा बीमारी का शिफा है फ्रेंड। इसमें इस तरह जो भी kabutar मुंह खोलता है उन सबको भी डाल सकते हैं और दूसरे kabutar जो सुस्त बैठे हुए हैं, कमज़ोर हैं, उन सबको इस कबू ये दवा भी काम करती है। इसको किस तरह डालना चाहिए वो भी अभी बोलूँगा और कब कब डालना चाहिए वो भी इस वीडियो में बताऊँगा। और चलो फ्रेंड्स, इसको पहले भी आपके kabutar रात में पानी चारा चुनने के बाद पानी जब भी रखते हैं तो ये मेट्रोजल है, ये मेट्रोजल आप एक मुँह एक ढक्कन, जो भी इसका ढक्कन है, एक ढक्कन पानी में मिला के, एक लीटर पानी में मिला के रख दो। सब kabutar पियेंगे तो आपके kabutar में ये जो भी इस तरह मुंह खोलेगा इसी तरह मुंह नहीं खोलेगा, आपके kabutar पूरे शिफा हो जाएंगे। और चलो फ्रेंड, इसी को अभी ये इसका एक kabutar या दो kabutar आपके पास है तो किस तरह इसको रेडी करें वो भी अभी करके आपको दिखा दूंगा। चलो वीडियो में बने रहना। ये मेट्रोजल ले लो। मेट्रोजल लेने के बाद जस्ट थ्री ड्रॉप्स ले लो इस पर लो। तो फ्रेंड्स थ्री ड्रॉप आ गया और टेन एम एल पानी ले लो।
और टेन एम एल पानी लेने के बाद इसको इसके मुंह में मार दो। चलो इसको मार दिया। इसी तरह आप जो भी kabutar हैं कंटिन्यूस थ्री तीन दिन रखना पड़ेगा और ये kabutar ऑटोमेटिक ठीक हो जाएंगे। और जब भी आपके kabutar ब्रीडिंग पेयर्स ही, आपके ब्रीडिंग पेयर्स को भी तीन दिन रखना पड़ेगा, नाइट में ही रख दो। जब चारा चुनने के बाद पानी रखते हैं एक लीटर पानी उसमें मिक्स करके रख देना, तो देखना आपके kabutar हंड्रेड परसेंट क्यूर हो जाएंगे और दूसरे बीमारी में भी नहीं जाएंगे। ओके फ्रेंड्स, ये वीडियो पसंद है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, प्लस लाइक कर लेना और बेल आइकन भी दबा लेना। इस तरह की वीडियो मैं बहुत लाऊंगा और आप सबको बहुत हेल्पफुल रहेगी। ओके, thank you friends, अल्लाह हाफिज़।